लेट ट्रेंगल ABC सिमिलर ट्रेंगल PQR ठीक है और एडिया का रेश्यो दिया हुआ है ABPC और AC भी दिया हुआ है यहाँ पे इस कॉश्चन में आपको सबसे पहले तो ट्रेंगल बनाना समझने के लिए नहीं तो दिमाग में अगर एक्जाम में भी है तो ट्रेंगल बनाना और कुछ इसमें है नहीं तो यहाँ पर जो यह दिया ना यह एरिया का आपका P ABC एरिया का क्या रेश्यो तो यहाँ पर PQR या पर भी दिक्कत नहीं है इसका रेश्यो दिया हुआ है क्या दिया हुआ है 144 डिवाड़वे 149 कभी भी अगर एरिया का रेश्यो दिया हुआ बस इसको अंडरूट में डाल दो, यानि कि 12 डिएडवेस साथ दोनों को, ठीक है, तो यह हो जागा side of ABC, triangle ABC का ratio हो जागा, और triangle PQR का ratio, ठीक है, यह चीज हो जाता है, अगर side आपको दिया रहे, side का ratio दिया रहे, इस triangle का ratio दिया रहे, अगर आप उसका square कर दोगे, तो क्या निकल जागा, area का ratio, तो यतना चीज clear हो गया, बस यहीं main चीज है, इस question में, ठीक है, अगर यह आपको पता है, तो अब इस question म कुछ नहीं था, तो चलो, previous versions पर आजाते हैं, जहां थे, वहां आजाते हैं, PQR, तो यहां पर देखो, 9 और 20 का value, 7 दिया होगा, हमें क्या निकलना है, देखो, PR, PR मतलब, यह side निकलना है, तो यहां पर देखो, इस 9 का value, actually में, क्या देखो है, इस 9 का value, AC का value 9, तो इसमें इसका value 12 है, है की नहीं, या फिर 12 नहीं है, 12 का value है, जो हमने क्या निकलता है, sides का ratio, 12 is to 7, निकला था न, तो इस 12 का value 9 दिया होगा, यानि कि इस 12 के जगा पर 9 है, तो 7 के जगा पर क्या होगा, तो 12 के जगा पर 9 है, तो 7 के जगा पर क्या होगा, 9 divided by 12 into 7, तीन से 3 बार में क तो कुछ था नहीं बस आपको इतना पता होना चाहिए था कि Sides का अगर हम Sides के रेशियो दिया रहे तो उसका square जब करते है, Sides के रेशियो का तो क्या आता है? Area आता है, Area का Ratio आता है